आज का प्रैक्टिकल हमारे पास में albumin का solution बनाना है। रिक्वायरमेंट है sodium chloride, measuring cylinder, needle, egg, glass rod, weighing machine and filter paper. उसके बाद में आपको फनल और Beaker और आपको कॉनिकल फ्लास्क को आपको एज ए रिक्वायरमेंट लेना है। इस प्रैक्टिकल में हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारे पास में एक एग है। एग के अंदर क्या होता है, albumin होता है जो हमारे लिए प्रोटीन के रूप में काम आएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एग को फोड़ के ऊपर से जो है ना वाइट एरिया जो है ना, जो कैल्सेरियस जो सेल है ना, इस सेल को आप रिमूव करिए। अब नीडल की हेल्प से इस सेल को रिमूव कर सकते हैं। देख लीजिए आपको स्क्रीन पे एग का डायग्राम दिख रहा है। आपको yolk नहीं लेना है, येलो पार्ट बिल्कुल नहीं लेना, ओनली जो थिन और थिक albumin है वो आपको लेना है, जो आपका प्रोटीनस कंटेंट आप देख रहे हैं प्रैक्टिकली कि हमने जो कैल्सेरियस जो सेल है वो रिमूव कर दिया है। अब हमारे पास हम कॉनिकल जो फ्लास्क में देखो, आप देख पा रहे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये थिक था, ये थिक albumin था। अभी जो आ रहा है वो कौन सा है, थिन albumin है। और आप जानते हैं albumin क्या होती है, प्रोटीन होती है। तो हमारे पास बहुत सारे बायोकेमिकल टेस्ट में क्या होता है, हमें प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। प्रोटीन के डिटेक्शन के लिए हमें albumin का solution बनाना पड़ता है। तो अब हम albumin का इस्तेमाल करके इसको प्रिजर्व करके रख सकते हैं। अब स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमने फाइनली एग से जो पूरा albumin बाहर ले लिया है। आप देख लीजिए बिल्कुल नीचे वाले बेल्ट में काफ़ी थिक और जो है आपको एकदम गाढ़ा सा मटेरियल आ चुका है। ये पूरा का पूरा हमारे पास प्रोटीन कंटेंट है, इसे हम लोग बोलते हैं albumin प्रोटीन। अब हम क्या करेंगे कि हमें इसका solution प्रिपेयर करना है। आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो solution प्रिपेयर करने के लिए पहले आप अपना Beaker लीजिए, मेजरिंग सिलेंडर की मदद से 50 एम एल जो है आप करीब करीब पानी ले लीजिए। उसके बाद में आपके पास जो विंग मशीन होती है, उस विंग मशीन की मदद से आपको जो है SodiumChloride, यानी आपके पास में जो टेबल सॉल्ट है उसको आप लेना है। इसकी अमाउंट करीब करीब आपको जो है 5 ग्राम के आसपास लेनी है। आपको, आपको 100 एम एल पानी के साथ में आपको 5% solution प्रिपेयर करना है। तो देख लीजिए हमने, अ, सॉल्ट ले लिया है और हमारे पास में जो 50 एम एल वाटर था उसके अंदर हमने उसको मिक्स कर दिया है। फाइनली इसको आप स्टेयर कर लीजिए। उसके बाद में आपको फाइनल वॉल्यूम मेकअप करना है पूरा 100 एम एल का। ये हमारे पास में क्या है, NaCl का solution तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि इनको ये जो आपने निकाला था albumin, albumin जो एग्स आपने आइसोलेट किया था, इसी albumin को इसी में आपको मिक्स करना है। ध्यान रखना है SodiumChloride ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो ये एग्रीगेट होके एकदम पूरा टर्बिड हो जाएगा और गाढ़ा हो जाएगा, इसीलिए आपको इसकी अमाउंट कम लेनी है। फाइनली हमने albumin और NaCl को मिक्स कर दिया है। अब आ रही है फिल्टर पेपर से फिल्टर करने की। मैं फिर बोल देता हूँ, इसको फिल्टर करेंगे तो भी चलेगा, फिल्टर नहीं करेंगे तो भी चलेगा, पर ध्यान रखना फिल्टर करने में बहुत ज़्यादा टाइम आपको लगेगा और आपको इसमें फनल की जो एरेशन है वो ढंग से होनी चाहिए। अगर उसमें एयर बराबर आ रही है तो ये फ़िल्टर हो जाएगा, अदरवाइज़ ये फ़िल्टर नहीं होगा। इसकी थिकनेस पे डिपेंड करेगा कि फ़िल्टर होगा कि नहीं होगा। हो जाएगा बट टाइम बहुत लगेगा। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे फ़िल्टर हो भी रहा है।
नॉर्मली हम जो albumin के सॉल्यूशन के टाइम पे जो सॉल्यूशन बनाते हैं उसमें ओनली 5% NaCl लेते हैं, क्योंकि NaCl की जो लोअर कॉन्सेंट्रेशन जो है ना वो प्रोटीन को स्टेबलाइज करके रखती है और जो सॉल्युबिलिटी उसको बढ़ा देती है ताकि आपका सॉल्यूशन प्रॉपर बन सके। बट अगर आपने NaCl की अमाउंट बहुत ज़्यादा अगर ले ली ना आपने, तो एक्सेसिव आयन की वजह से यहाँ पे क्या होगा, protein aggregate हो जाएगी और वाइटिश कलर का क्लम्प बन के वो जो है टर्बिड हो जाएगी। तो आपको खास ध्यान रखना है, NaCl को ज़्यादा अमाउंट में बिल्कुल नहीं लेना है। NaCl जितना कम अमाउंट में होगा उतना सॉल्यूशन बहुत बढ़िया बनेगा, क्योंकि हमें इसकी मदद से उसको स्टेबलाइज़ करना है ताकि हमारे सॉल्यूशन के अंदर वो लॉन्ग टाइम तक वो प्रिजर्व रह सके। सॉल्यूशन बनने के बाद अब आप क्या करिए, अपने टेस्ट ट्यूब के अंदर थोड़ा सा albumin solution लीजिए, उसे आप वाटर बाथ में रखिए। आप देखोगे आपकी जो ट्यूब है वो टर्बिड हो जाएगी, क्योंकि आपने उसे गर्म किया है और गर्म करने में क्या होता है आप जानते हैं, प्रोटीन जो है डीनेचर हो जाती है। आप सबने पढ़ा कि हम एग को जब बॉयल करते हैं तो वो भी सॉलिड हो जाता है because of denaturation of protein. Thank you.